नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के वीडियो में। आइए दोस्तों जानते हैं राजस्थान से जुड़ी आज की सभी बड़ी खबरें। राजस्थान के सभी जिलों से कई सारी महत्वपूर्ण और काम की खबरें सामने आ रही हैं, तो आइए दोस्तों सभी खबरों के बारे में विस्तार से जानते हैं। और दोस्तों आप भी राजस्थान से हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए और आप राजस्थान के कौन से जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं उस जिले का नाम भी जरूर कमेंट करके हमें बताइए। तो राजस्थान के सभी जिलों से स्कूल की अपडेट सबसे ज़्यादा आ रही है कि कौन से जिले में स्कूल का टाइम फेरबदल हुआ है, किसी में छुट्टियाँ कैंसिल हो चुकी हैं और किसानों के लिए भी कुछ महत्वपूर्ण अपडेट है। दोस्तों सबसे पहले जानते हैं पहली अपडेट के बारे में। राजस्थान में 23 और 24 जनवरी को बारिश का अलर्ट। तो राजस्थान में बर्फ जमाने वाली सर्दी जारी है। चूरू, sikkr, bikaner, jaipur समेत कई जिलों के ग्रामीण अंचलों में कड़ाके की सर्दी से खेतों में बर्फ जम गई, पाला खेतों में ही जम गया। मौसम विभाग के मुताबिक कड़ाके की सर्दी का ये दौर अगले 2 दिन तक और रहेगा। उदयपुर में ठंड ने 12 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार 23 और 24 जनवरी को एक बड़ा सिस्टम बनने की संभावना है, जिसे राजस्थान के कई हिस्सों में बारिश भी हो सकती है। या दोस्तों मौसम विभाग के मुताबिक 23 और 24 जनवरी को राजस्थान के कई सारे हिस्सों में बारिश की संभावना है। दोस्तों अगली अपडेट आ रही स्कूलों के बारे में जान लेते हैं। स्कूल की छुट्टियां कैंसिल, मंगलवार से जाना होगा। ये खबर आ रही राजस्थान के बीकानेर जिले से। सरकारी व प्राइवेट स्कूल में 16 से लेकर 18 जनवरी तक अवकाश का आदेश वापस ले लिया गया है। अब 17 और 18 को अवकाश नहीं होगा। दोस्तों नए आदेश के मुताबिक 5वीं तक के स्टूडेंट को सुबह 11 बजे स्कूल जाना होगा और 4 बजे उनकी छुट्टी होगी। इसी तरह कक्षा 6 से लेकर 8 तक के स्टूडेंट को सुबह 10 बजे स्कूल जाना होगा और उनकी छुट्टी भी 4 बजे होगी। जबकि 9वीं से 12वीं तक के स्टूडेंट की मैं बात करूँ तो पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत उन्हें स्कूल जाना होगा। इसके अलावा दोस्तों स्कूल से एक और बड़ी अपडेट आ रही है दौसा जिले से। दौसा जिले में सर्दी के प्रकोप के चलते एक बार फिर से स्कूलों के समय में फेरबदल किया गया है। 17 व 18 जनवरी को कक्षा 1 से लेकर 4 तक की छुट्टियां घोषित की है दौसा जिले में। दोस्तों बता दूं कि 16 जनवरी से लेकर 18 जनवरी तक सभी प्राइवेट व सरकारी स्कूलों में 12वीं तक का स्कूल का टाइम 10 बजे से लेकर 3 बजे निर्धारित किया गया था। इसके अलावा दोस्तों sikkr जिले से भी इसके बारे में कुछ अपडेट आ रही कि sikkr जिले में नर्सरी से लेकर 7वीं तक के स्टूडेंट का स्कूल का टाइम 11 बजे से 3 बजे तक कर दिया है। दोस्तों ये समय 18 जनवरी तक लागू रहेगा। इसके बाद सर्दी को देखते हुए स्कूलों के समय में बदलाव किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों भरतपुर से भी अपडेट आ रही कि प्राइवेट स्कूल नहीं मान रहे जिला कलेक्टर का आदेश। भरतपुर कलेक्टर ने 8वीं तक के बच्चों को लेकर सर्दी की छुट्टियां बढ़ाकर 18 जनवरी तक करने के आदेश दिए थे। लेकिन दोस्तों अब खबर आ रही कि भरतपुर में प्राइवेट स्कूल संचालक कलेक्टर का आदेश नहीं मान रहे और कई सारे ऐसे प्राइवेट स्कूल हैं जो कि अभी भी छोटे बच्चों के लिए स्कूल ओपन कर रहे हैं। वहीं दोस्तों अब जान लेते हैं कृषि उपज मंडी के भाव कि राजस्थान में क्या भाव चल रहे हैं। दोस्तों अगर मैं भाव की बात करूं, सबसे पहले हम बात करते हैं नागौर कृषि उपज मंडी की। तो नागौर कृषि उपज मंडी के भाव आप देख सकते हैं। जीरा चल रहा है 21,000 से लेकर 33,500 के बीच, गंवार 5,000 से लेकर 6,025 के बीच, जबकि मूंग 6,500 से लेकर 8,600 के बीच। इसके अलावा सौंफ चल रहा है 12,000 से लेकर 15,500 के बीच। इसके अलावा ज्वार की मैं बात करूँ 3,000 से लेकर 5,000, सरसों 5,500 से लेकर 6,000 के बीच, जबकि चना 3,800 से लेकर 4,700, वहीं मेथी 4,800 से लेकर 6,250 के बीच चल रहा है। इसके अलावा दोस्तों मेड़ता कृषि उपज मंडी के भी भाव आप देख सकते हैं। वहां पर मूंग चल रहा है 6,500 से लेकर 8,500, जबकि चना 4,600 से लेकर 4,718। इसके अलावा गंवार चल रहा है 5,800 से लेकर 6,080 रुपये के बीच, जबकि वहां पर जीरा चल रहा है 26,000 से लेकर 33,700 के बीच। वहीं दोस्तों कपास की मैं बताऊं तो कपास वहां पर 8,000 से लेकर 9,000 के बीच चल रहा है। अब दोस्तों आगे की अपडेट जानते हैं।
दोस्तों तेज सर्दी और पाला पड़ने से फसल को नुकसान। खबर आ रही राजस्थान के सिरोही जिले से। सिरोही में तेज सर्दी और पाला पड़ने से सब्जियों के साथ रबी की फसल को भी नुकसान हो रहा है। सोमवार को शिवगंज तहसील के अरटवाड़ा गांव के किसान जिला कलेक्टर पहुंचे और कलेक्टर ने मुख्यमंत्री के नाम पर ज्ञापन सौंपा। किसानों ने फसल के नुकसान का आकलन कर मुआवजा दिलाने की मांग की है। दोस्तों मैं बता दूं कि फसलों के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना चलती है, जिसमें आप अपनी फसल का बीमा करवा लेते हैं और जब फसल खराब होती है तो उसका मुआवजा आपको मिलता है, यानी कि क्लेम आपको मिलता है। और दोस्तों जिन किसानों ने ये बीमा करवाया है वो किसान मांग करे कि उनकी फसल को नुकसान हुआ है और दोस्तों अधिकारी उनकी फसल का मुआयना कर उन्हें मुआवजा दिलाए। इसके अलावा दोस्तों आगे की अपडेट जानते हैं। राजस्थान में 1377 करोड़ की 1500 गौशालाओं का होगा निर्माण। राजस्थान सरकार द्वारा प्रदेश में 1500 से ज्यादा ग्राम पंचायतों में पक्की गौशाला का निर्माण किया जाएगा। इसके लिए मुख्यमंत्री ashok gahlot ने रविवार को 1377 करोड़ रुपए की वित्तीय स्वीकृति भी जारी कर दी है। दोस्तों ग्रामीण स्तर पर होने वाले इस निर्माण का सरकार 90% खर्चा उठाएगी, जबकि दोस्तों 10% खर्चा स्थानीय नोडल एजेंसी को वहन करना पड़ेगा। दोस्तों ये साल चुनावी साल भी है और सरकार ने ये फैसला लिया कि पूरे राजस्थान में 1500 से ज्यादा ग्राम पंचायतों में पक्की गौशाला का निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आगे की अपडेट जानते हैं। राजस्थान में दर्ज 42% रेप केस झूठे। जी दोस्तों उमेश मिश्रा ने सोमवार को जयपुर पुलिस मुख्यालय में साल 2022 का काम का लेखा जोखा सामने रखा। इस दौरान उन्होंने कहा कि राजस्थान में रेप केस के 42% केस झूठे होते हैं। दोस्तों हम कई बार सुनते हैं कि पूरे भारत में राजस्थान में सबसे अधिक रेप केस आते हैं, लेकिन दोस्तों ये खुलासा हो रहा है कि 2022 में 42% केस ऐसे थे जो कि पूरी तरह से झूठे थे। दोस्तों ये थी राजस्थान से जुड़ी कई सारी महत्वपूर्ण और काम की खबरें। ये सारी खबरें आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। साथ ही दोस्तों आप राजस्थान के कौन से जिले से इस वीडियो को देख रहे हैं उस जिले का नाम भी जरूर कमेंट करके हमें बताइए।